रिजोव बैंक के लॉंच कुए गए डिजिटल रुपे यानी CBDC ने पहले ही दिन जंडे गार दिये हैं मंगलवार एक नवंबर को RBI की डिजिटल करंसी CBDC का पाइलिट शुरू हो गया और पहले ही दिन बैंकों ने इसके जरिए खूब ट्रांसेक्शन्स के पहले ही दिन इस नई करंसी के जरिए 275 करोण रुपई का कारोबार हुआ पाइलिट प्रजेट के पहले दिन कुल 48 ट्रेट CBDC के जरिए किये गए Clearing Corp of India CCI ने आंकडों से इस बात का पता चल रहा है पहले दिन बैंकों ने 144 करोण रुपई की 24 डील्स 7.38 प्रतिशुत वाले 2027 बॉंड्स में की 23 ट्रेट 130 करोण रुपई के हुए जो की 7.26 प्रतिशुत वाले 2032 बॉंड्स के थे एक स्वादा 6.54 फीजदी वाले 2032 बॉंड्स का रहा इस सेग्मेंट में भागिदारी करने वाले 9 बैंक है इनमें SBI, Bank of Bada, Union Bank of India, HDFC Bank, ICICI Bank, Kotak Mahindra Bank, Yes Bank, IDFC First Bank और HSBC रहे, Reserve Bank ने CBDC के जरिये लेंदेन की सुविधा देने के लिए एक नया प्लैटफॉर्म बनाया है, इसका नाम है Negotiated Dealing System Order Matching, NDSOMCBDC रखा गया है, इस प्लैटफॉर्म के जरिये बैंक सरकारी सेक्योरिटीज की खरीद फरोग्त आसानी से कर सकते हैं नए प्लैटफॉर्म में बैंक सेक्योरिटीज के लिए अपना भाव लगा सकते हैं और दूसरी तरफ से खरीद या बिक्री करने वाला अपनी किस्मत तई कर सकता है, इस तरह से बैंक इनकी खरीद फरोग्त कर सकते हैं, NDSOM पर सेकेंडरी मार्केट के ट्रांस्जेक्शन ह हो रहें, ट्रांस्जेक्शन के एक्जेकेटिव होने से पहले बैंक, रिजर्व बैंक को एक रिक्वेस्ट भेजते हैं, इसमें RBI से उनके कैश रिजर्व रेशियो, CRR, अकाउंट में पड़ी पूची को डिजिटल रुपी में कनवर्ट करने का अनुरोध किया जाता है, इसके बाद ये पैसा RBI के यहां खुले हर बैंक के डिजिटल रुपी अकाउंट में CBDC के तौर पर स्टोर हो जाता है, इसके बाद RBI ततकाल सौदे को सेटल कर देता है और उसमें किसी थर्ड पार्टी की जरुरत नहीं होती, दूसरे सामानी सौदे CCIL के जरिये T-1 बेसि और पैसो का लेंदें ततकाल हो रहा है, इससे बैंकों के वक्त और कॉस्ट दोनों में बचत हो रही है, इसका एक और बड़ा फाइदा बैंकों को ये हो रहा है कि सरह के transactions में जोखिम की गुन्जाईश न के बराबर है, इसके वज़ा ये है कि settlement का पूरा काम सीधे RBI की बैंक अपने डिजिटल रुपी खाते की monitoring भी कर पा रहे है, बैंकों को फाइदा इस बात का भी है कि उन्हें इस तरह के transactions के लिए कोई fees नहीं चुकाने पड़ती है, बैंकों को ये भी फाइदा है कि वे जब चाहें अपने डिजिटल रुपी को CRR में तब्दील कर सकते ह यहां आपको CRR के बारे में भी बता देते हैं, CRR बैंकों के लिए एक शर्थ है, यानि बैंकों को अपने यहां जमा रकम का एक तई फीजदी हिस्सा liquid cash के तौर पर हर वक्त सुरक्षत रखना होता है, बैंकों को CRR को daily basis पर maintain करना होता है, फिलहाल RBI ने डिजिटल रुप के लिए ही खोला है और अभी इसे एक pilot के तौर पर चलाया जा रहा है, कुल मिलाकर CBDC के pilot launch की पहले दिन की सफलता ने इसे लेकर लोगों में उमीदों को और बढ़ा दिया है, हाला कि अभी इसे आम लोगों और इस तरह के transactions के लिए शुरू नहीं किया गया, लेकिन माना ज वीजियो कैसे लगी, कॉमेट करके जरू बताएं, वीजियो को लाइक और शेर करना ना भूलें